हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। Aadhar Card download kaise kare और कहां से करें, आज इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि आप अपना Aadhar Card download kaise kar सकते हैं। Aadhar Card download करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। दोस्तों हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि न्यू पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है दोस्तों, जो कि अब न्यू तरीके से कार्य करता है। यह पहले की तरह कार्य नहीं करेगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा, तभी जानकारी आप अच्छे से जान पाएंगे, क्योंकि यह हम आपको ऑनलाइन यानी कि अपने फ़ोन के माध्यम से ऑनलाइन दिखा रहे हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह समय समय से आपको मिलता रहे और आप हमारी दी हुई जानकारियों का लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए अब आपको लेकर चलते हैं वीडियो के यानी कि दोस्तों गूगल क्रोम पर। दोस्तों हमने ये गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। तो दोस्तों आप इसमें आपको टाइप करना है आधार, आधार कार्ड। दोस्तों हमने आपको दिखाने के लिए टाइप कर लिया है। अब आपने सर्च के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप ये यहाँ पर देख सकते हैं, यह इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे इस ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप दोस्तों यहाँ पर देख ही सकते हैं, ये unique identification authority of India, government of India. दोस्तों आपके सामने कुछ एक इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं गेट आधार कार्ड, साथ ही दोस्तों और अपडेट आधार कार्ड, आप अपडेट आधार कार्ड कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आधार कार्ड सर्विस, ये भी इसमें ऑप्शन दिया गया है। और दोस्तों आप अच्छे से जानकारी जान सकते हैं इस वेबसाइट पर जाकर। तो दोस्तों हमने आपको बताना है कि Aadhar Card download kaise kare. तो दोस्तों यहाँ पर आप ये देख रहे हैं गेट आधार कार्ड, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक दूसरा इस तरह का इंटरफेस सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं गेट आधार कार्ड, और दोस्तों फिर आप ये यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड आधार कार्ड, ये वाला दोस्तों आपने इस पर क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों हम भी क्लिक कर देते हैं। दोस्तों आपको इस पर ओके करना होगा, अन्यथा ये ओपन नहीं होगा। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। थोड़ी देर में दोस्तों आप देख सकते हैं ये दोस्तों इसकी यहाँ पर आप ये देख रहे हैं welcome to my Aadhaar card. दोस्तों यह इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आप धीरे धीरे इस, इस तरह आप स्क्रॉल कर सकते हैं। दोस्तों आप ये देख लीजिए, यहाँ पर ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा download Aadhaar card, order Aadhaar PVC card. यानी कि दोस्तों अगर आप अपना आधार कार्ड पीवीसी कार्ड में यानी कि प्लास्टिक में आपने देख सकते हैं एटीएम तरह के मंगाना चाहते हैं, जैसे एटीएम चलता है आपका ड्राइविंग लाइसेंस आता है, अगर इस प्रकार आप मंगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से ये भी देख सकते हैं। Check Aadhaar card PVC card, यानी कि जो आपने ऑर्डर कर, ऑर्डर करा है पीवीसी कार्ड का वह बना है नहीं गया है, ये भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने आपको डाउनलोड आधार कार्ड करना सिखा रहे हैं। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देख पाएंगे। जैसे दोस्तों आप अभी देख रहे हैं unique identification authority of India. यहाँ पर दोस्तों आप ये भी देख सकते हैं my Aadhaar card, e Aadhaar card download. ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो यानी कि आपका आधार नंबर होता है वह 12 डिजिट का होता है और Virtual Id नंबर वह आपका 16 डिजिट का होता है और 28 डिजिट का आपका Enrollment Id नंबर होता है। यानी कि दोस्तों आप अपना आधार कार्ड आधार नंबर से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही Enrollment Id से भी डाउनलोड कर सकते हैं और Virtual Id से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों फिर आपने करना क्या है, अगर आप आधार नंबर से डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर अपना अपना आधार नंबर इनपुट करना होगा। फिर ये कैप्चा आपको यहाँ पर पुट करना होगा, यानी कि आपको ये कैप्चा यहाँ पर लिखना होगा, जैसे कि दोस्तों हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों आपको एज इट इज़ ये का यही सेम आपको कैप्चा डालना है। हम आपको डालकर दिखाते हैं। नाइन, फिर कैपिटल ए, फिर आई और फिर स्मॉल you और के, स्मॉल के और कैपिटल एम। जैसे दोस्तों आप ये डालेंगे, फिर उसके बाद आपने दोस्तों हम आपको दिखाने के लिए कोई भी हमने इसमें बारह डिजिट भर दी है, बारह अंकों की, तो इस वजह से दोस्तों दोस्तों हमने इसमें आधार नंबर नहीं भरा है, हमने कोई भी ट्वेल्व डिजिट इसमें भर दी है, इस वजह से यह गलत बता रहा है। क्योंकि हम इसलिए नहीं भरे हैं दोस्तों कि यह हम किसी की इन्फॉर्मेशन लीक नहीं कर सकते, इसलिए दोस्तों हमने दिखाने के लिए आपको ये नंबर, ये डिजिट भर दी है। जैसे दोस्तों आप इस तरह अपना आधार नंबर सही से डाल पाएंगे और फिर आपने यहाँ पर आपके पास जो इसमें आपका मोबाइल नंबर अटैच हुआ है तो फिर उस नंबर पर आपका ओटीपी कोड चला जाएगा। जैसे ही दोस्तों आपको ओटीपी कोड चला जाएगा, फिर आपने इस तरह से आप अपना Aadhar Card download कर पाएंगे। अगर दोस्तों आप Enrollment Id से अपना Aadhar Card download करना चाहते हैं तो उससे भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना Enrollment Id नंबर डालना पड़ेगा, फिर ये कैप्चा आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। उसके बाद आपके फ़ोन पर एक कोड आएगा। कोड तो दोस्तों फिर भी आएगा, उसके बिना आपका जो ये डाउनलोड है आधार कार्ड नहीं हो पाएगा। अगर आप वर्चुअल से करना चाहते हैं तो दोस्तों आपने Virtual Id यहाँ पर पुट करनी होगी। दोस्तों जैसे ही आप Virtual Id पुट करेंगे, फिर भी आपने जो ये यहाँ पर Virtual Id आपने पुट करनी है, डालनी है, उसके बाद ये कैप्चा आपको यहाँ पर डालना है। फिर दोस्तों वही प्रोसेस है, आपके पास फ़ोन पे ओटीपी कोड आएगा। जैसे दोस्तों ओटीपी कोड आता है, फिर इसी प्रकार आप अपना आधार कोड, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, अपना Aadhar Card download कर पाएंगे।
दोस्तों, यह थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि जानकारी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि सरकार द्वारा जो भी वैकेंसी निकाली जाती है उसकी जानकारी आपको दी जाती है, चाहे वह सरकारी हो या संविदा पर सरकार द्वारा निकाली गई नौकरी हो। यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। अब दोस्तों, आपसे चाहते हैं इजाज़त और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।